बहुत लंबा टाइम हो गया ना जब किसी Bollywood फिल्म को देखने के बाद एक्चुअली में डर लगा हो। लास्ट फिल्म परी और तुम्बाड़ थी जिसको देखते टाइम दिल की धड़कन आउट ऑफ कंट्रोल हो गई थी। लेकिन अब सारी शिकायत एक बार में दूर होंगी क्योंकि एक ऐसी फिल्म आई है जिसको जितनी बार देखोगे हर बार डर थोड़ा ज्यादा लगेगा। कहते हैं भगवान होता है तो shaitaan भी होता है, बस वो थोड़ा छुप के शिकार करता है। गलत, एकदम गलत, ये तो एकदम खुल्लम खुल्ला आया है भाई सबको डराने। एक छोटी सी बात का ध्यान रखना है सबको, इस फिल्म के लिए तालियां बजाने से पहले जो ओरिजिनल गुजराती फिल्म है vash, दिल में उसके लिए इज्जत बनी रहनी चाहिए। हाँ तो कहानी एक अनवांटेड गेस्ट की है सर, घर में आया है घर वालों की मर्जी से तो बाहर भी जाएगा घर वालों की मर्जी से, तमीज तो यही कहती है। लेकिन इस मेहमान की एक छोटी सी शर्त है, घर की छोटी सी जो प्यारी बेटी है उसको ये अपने साथ लेकर जाएगा और हाँ घर वालों का आशीर्वाद लेकर जबरदस्ती नहीं करेगा। क्यों भाई, कोई अपनी बेटी किसी अजनबी के साथ क्यों भेजेगा? भेजेगा ना बॉस जब वो बेटी खुद घर वालों के गले पे चाकू लगा के खड़ी होगी। और जब अपने प्यारे छोटे भाई को छत से नीचे फेंक कर मारने की सिर्फ कोशिश नहीं, उसकी जान लेना अपनी जिंदगी का मकसद बना लेगी। 20 मिनट एक मेहमान का रिश्ता 20 साल के परिवार पे भारी कैसे पड़ गया? रीजन है सर, जिसको लॉजिक की भाषा में बोलते हैं ब्लैक मैजिक। एक काली बिल्ली अगर गलती से रास्ता काट जाए तो आप रास्ता बदल देते हो, यहाँ तो पूरा का पूरा जादू टोना ही काला है। वशीकरण बोलते हैं इसको, हिप्नोटिज्म। रिमोट वाली कार होती है ना, जो बटन दबाओगे उस तरफ भागेगी, वैसे ही इस लड़की का रिमोट अब shaitaan के हाथों में है। इससे पहले कि बैटरी खत्म हो जाए, घर वालों को बेटी विदा करनी है विद आशीर्वाद, वरना घर से एक नहीं पूरी चार लाशें निकलेंगी। और कत्ल करने वाला कौन, मैं आप तो जानते हैं, लेकिन शायद पूरी दुनिया इस चीज को बुराड़ी केस का सेकेंड पार्ट समझेगी। बुराड़ी नाम सुन के डर लगाना, बस यही चीज shaitaan को बाकी Bollywood हॉरर movie से अलग बनाती है। ये डर आंख से नहीं दिमाग से दिखाती है। एक तरीके का डिस्टर्बिंग सिनेमा है ये, जिससे आप चाह कर भी खुद को दूर नहीं रख सकते, क्योंकि टॉपिक इतना रिलेटेबल है, रियल लाइफ में किसी के भी साथ हो सकता है। और हाँ, गलती से भी इसको आप स्त्री या फिर भूल भुलैया जैसी हॉरर कॉमेडी के साथ कंफ्यूज मत कर लेना, बहुत बुरा फंसोगे, क्योंकि shaitaan एक complete no nonsense dark serious tragedy film है। ऐसा डर जिसको सोचकर आप thank you बोलोगे, मेरे साथ अभी तक कुछ भी ऐसा नहीं हुआ। कुछ ऐसे सीन्स बनाए गए हैं जो आज से पहले Bollywood की किसी फिल्म में ट्राई करने की हिम्मत या फिर क्रिएटिविटी शायद किसी के अंदर थी भी नहीं, thanks to vash. दिमाग की कुछ इमेजिनरी खुरापात होती है ना, जिनको सपने में देखकर आप पूरी रात सो नहीं पाते हो, बस shaitaan ने उनको शक्ल देने का काम किया है। और सबसे बेस्ट चीज पता है क्या, फिल्म का जो trailer काटा था ना, उसने लोगों को जरा सा भी हिंट नहीं दिया कि थिएटर में उनकी मुलाकात किससे होने वाली है। आपको फिल्म का सब्जेक्ट वशीकरण है ये तो पता है, लेकिन वशीकरण करने वाला एक्चुअली में कौन है, trailer ने उस पर जबरदस्त तरीके से सस्पेंस बना दिया। और जब थिएटर में घुसते ही आपके सामने R Madhavan का कैरेक्टर रिवील होना शुरू होगा, आप खुद से पूछोगे टिकट बुक करके गलती तो नहीं कर दी। अनप्रिडिक्टेबल कहानी है, स्पेशली उन लोगों के लिए जिनको vash के बारे में कुछ नहीं पता। Totally fresh, different, unique experience होगा फॉर Bollywood फैंस। बहुत कम remake ऐसे होते हैं जिनको देखने के बाद ओरिजिनल फिल्म क्या थी, कौन सी थी, ये सब सवाल का जवाब नहीं चाहिए होता किसी को। चलो ईमानदारी से बताओ, दृश्यम देखने के बाद कितने लोगों ने सोचा होगा ओरिजिनल फिल्म देखते हैं यार, ये तो बस remake है।
शर्त लगा सकती हूँ मैं 90 परसेंट लोगों को आज भी नहीं पता होगा कि दृश्यम एक remake फिल्म थी। बस वही काम shaitaan ने किया है, vash को पूरी इज्जत देकर फ्रेम टू फ्रेम हर चीज, इमोशंस, कहानी, एक्टिंग सब कुछ वैसे का वैसा रिक्रिएट कर दिया। इवन एक्टर्स भी सेम है यार, जानकी ने ओरिजिनल फिल्म में जितना डराया उसका एक्सपीरियंस लेकर एक स्टेप ऊपर shaitaan को उठाया, परफॉर्मेंस रोंगटे खड़े कर दे। एक तो इनका कैरेक्टर लिखा बड़ा खतरनाक है, ऊपर से जो एक्सप्रेशंस ये देती हैं आप सीट पर बैठे बैठे अनकंफर्टेबल हो जाओगे, हंसी भी ऐसी जान निकाल दे। Ajay Devgn फैंस को यहाँ पे बैक सीट लेनी पड़ेगी, गाड़ी पूरी तरह R Madhavan और जानकी चला रहे हैं, आप बैठो और खिड़की खोलकर मजे लेते जाओ। हाँ, क्लाइमेक्स में मजा आएगा जब आपका दृश्यम वाला फैमिली मैन वापस आएगा। कंटेंट बेस्ड फिल्म है, Ajay Devgn के नाम पे बिकेगी, thank you तो बोलना पड़ेगा। तो यार shaitaan को मेरी तरफ से पांच में से पूरे साढ़े चार स्टार्स मिलेंगे। पहला सीरियस सिनेमा, डर ऐसा जो सिर्फ दिखाया नहीं महसूस कराया जाए। दूसरा रियलिस्टिक लेकिन भयानक कहानी, दिमाग पूरी तरह चक्कर खा जाए। तीसरा obviously performances, Jyotika, R Madhavan, Ajay sir और जानकी, थिएटर में आप लोग इनसे बच नहीं सकते। चौथा ओरिजिनल फिल्म को उठा के जिसमें म्यूजिक का एडिशन किया है, प्लस विजुअल्स में जो थोड़ा डार्कनेस डाली है बड़े लेवल पे, टू गुड सर। आधा स्टार, नो टाइम पास, सीधा अटैक अटैक अटैक, खरगोश की स्पीड से भागती है फिल्म, पैसा वसूल। नेगेटिव्स में आधा स्टार काटना मजबूरी है क्योंकि आइडिया बढ़िया है लेकिन कॉपी है, इसीलिए vash का नाम लिए बिना shaitaan हमेशा अधूरी है। प्लस मुझे लगता है वो गुजराती फिल्म थोड़ा और रॉ एंड नेचुरल फील हो रही थी। भाई मान लो मेरी बात, असंभव काम हुआ है, एक बॉलीवुड हॉरर फिल्म से काफी लंबे टाइम बाद सेटिस्फेक्शन मिला है। डरना है तो shaitaan का टिकट बुक करो at your own risk, with family भी जा सकते हो, बच्चे डर जाएंगे। बाकी वीडियो में कुछ पसंद आया हो या फिर कुछ शिकायत करनी हो तो मैं आपको Instagram पे भी मिल जाऊंगी, वरना थोड़ा सा इंतजार करिए, मिलूंगी आपसे अगले वीडियो में। Take care, bye bye.